केंद्र सरकार की नीतियों के प्रति लोगों में विश्वास बढ़ाने के लिए इन दिनों भाजपा के मंत्री अपने अपने क्षेत्रों में जन आशीर्वाद यात्रा कर रहे हैं। इसी कड़ी में केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी और मीनाक्षी लेखी ने दिल्ली में अपनी जन आशीर्वाद यात्रा का शुभारंभ किया। केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने जन आशीर्वाद यात्रा का शुभारंभ करने से पहले गुरुद्वारे में माथा टेका। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि वे यात्रा से पहले गुरुओं का आशीर्वाद लेने आए हैं। वहीं केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी ने कहा कि जिस तरह प्रधानमंत्री जनता के प्रधान सेवक हैं, उसी तरह मंत्री भी जनता के सेवक हैं। उन्होंने कहा कि इसी सेवा भाव से मैं जनता का आशीर्वाद लेने उनके बीच आई हूं।
और जनता का जो स्नेह है वो हमारे लिए अपार है और उसकी सेवा का जो काम हमको दिया है जनता ने, उसी आशीर्वाद को प्राप्त करने के लिए और आज जिस भी स्थान पर मुझे पार्टी ने, सरकार ने काम दिया, वो पूरी ईमानदारी के साथ देश हित में किया जाएगा। इसी जन आशीर्वाद यात्रा की आज शुरुआत है।
गौरतलब है कि ये यात्रा 20 अगस्त तक चलेगी। मंत्रिमंडल में शामिल किए गए सभी तिरालीस नए सदस्यों ने लोगों का आशीर्वाद लेने के लिए ये यात्रा शुरू की है। इस यात्रा का उद्देश्य आंतरिक, बाहरी, आर्थिक, सामाजिक और स्वास्थ्य क्षेत्रों और कार्यक्रमों में भाजपा के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार की उपलब्धियों को लोगों तक पहुंचाना है।